Hello guys, this is Swati और मैंने मूवी देखी ariyippu, जो कि मलयालम लैंग्वेज की मूवी है और ये नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है। आ, ये कोविड टाइम्स की एक स्टोरी है जो कि एक फैक्ट्री में प्लास्टिक ग्लव बनाने वाली फैक्ट्री है, वहाँ चलती है। आ, बहुत ज़्यादा डेंस इमोशंस दिखाए गए हैं। अगर आप बारीकी से और तसल्ली से इस मूवी को देखेंगे तो जो इसके लेयर्ड मैसेजेस हैं वो आपके सामने उभर कर आ जाएंगे। सो, पूरी मूवी देखकर मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा ये मैं आपसे शेयर करती हूँ और आप डिसाइड करेंगे कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। इससे पहले अगर आप नए आए हैं then please subscribe. So about this movie Ariyippu, इसमें एक कपल दिखाया गया है, हरीश और रश्मि नाम का पति पत्नी होते हैं और ये प्लास्टिक ग्लव वाली फैक्ट्री में काम करते हैं जो कि नोएडा में है। अब यहाँ पर दो वीडियो सामने आते हैं। एक वीडियो में जो फैक्ट्री में धांधलेबाजी हो रही है जिसमें लाखों ज़िंदगियों के साथ खेला जा रहा है, कुछ ऐसा सीक्रेट है उस वीडियो में जो इस फैक्ट्री के भविष्य को फुल स्टॉप लगा सकता है उस पर। साथ ही साथ जो दूसरा वीडियो है वो एक अफवाह के तरीके से आता है जो इन पति पत्नी के भविष्य में भी फुल स्टॉप लगा सकता है, उनकी हैप्पीली मैरिड लाइफ को ख़त्म कर सकता है अगर वो उसको दूसरी तरीके से लेंगे। और अब होता भी ऐसे है, ये उनके ज़िंदगी का नासूर बनकर बैठ जाता है। शुरू में पति पत्नी में समझदारी होती है लेकिन धीरे धीरे कॉम्प्लिकेशंस बढ़ती चली जाती हैं और मूवी इतनी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से बनाई गई है कि जो इवेंट्स टर्न आउट होते हैं वो बहुत बिलीवेबल लगते हैं, बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक सिचुएशन लगती है। यहाँ पर अपने भविष्य को बनाने के लिए जो पति है वो आउट ऑफ इंडिया जाना चाहता है, इस मोनोटनी में फंसा हुआ है। केरला के ये दंपति होते हैं और नोएडा में रह रहे होते हैं और यहाँ से भी आउट ऑफ इंडिया जाना चाहते हैं, जबकि पत्नी फिर से अपने घर वापस जाना चाहती है। तो दोनों में ऑलरेडी इन चीज़ों का मनमुटाव रहता है और इस वीडियो आने से किस तरीके से चीज़ें और ज़्यादा ख़राब होती चली जाती हैं। आप फ़ोटोज़ भी देखेंगे इनकी पुरानी, जिसमें इनकी हैप्पीली जो लाइफ थी, पहले की हैप्पी लाइफ थी, उसकी कुछ ग्लिम्स दिखते हैं। सो बहुत सारे मैसेजेस दिए जा रहे हैं और एंड में एक सिंबलिज्म आता है जहाँ पर जब ये हरीश खड़ा होता है तो उसके साथ एक कुत्ता खड़ा होता है, तो उसने कुछ ऐसे डिसीजंस ले लिए होते हैं जिससे वो एक <laughs> धोबी के कुत्ते की तरह हो जाता है जो घर का भी नहीं है और घाट का भी नहीं है। काश उसने अपनी पत्नी का साथ आखिरी तक दिया होता, लेकिन स्टिल उसके साथ जो सिचुएशन थी वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थी, जो उसके लिए टू मच थी। So it's a good movie और अगर आपको slow movie slow burn movies देखना पसंद है then ये आपको ज़रूर पसंद आएगी, क्योंकि एक्टिंग और स्टोरी लाइन दोनों बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, पावरफुल है और दिव्या प्रभा जी ने बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग की है। uh, उनकी जो इमोशंस हैं, पेन्स हैं, पेन है, वो डायरेक्टली ऑडियंस तक पहुंच रही है। So it's a good thing. So do watch this. This is available on Netflix. That's it, bye bye.